सबस्कार देवी और दिवता मैं जीत आपका स्वाइद करता हूँ आपके अपनी चैनल कंप्यूटर बावा पर में लास्ट वीडियो हमने फ्रॉम को देखा था कि किस तरीके से फ्रॉम से हम अब्जरेबल्स बना सकते थे हमने पदा कर लिया था इटरेबल प्रोटोकोल होन आके देखा था अब बात हमारी पास अड़ गई थी यहां पर आके कि यह जो नॉर्मल ऑब्जेक्ट होता है जो ना एरे लाइक है ना इसने इटरेबल प्रोटोकोल फॉलो किये तो इसको हम कैसे बना सकते हमारा फ्रॉम के थूरू कि वह आईटम सा लग लग इमिट हो हम इया पैस यहां पें इंटर्स्टिंग चीज आती है हम लोग सिंबल डॉॉट इटरेटर जो प्रोपल्टी होती जिसकी मदद से क्या कर सकते हैं इटेबल प्रोकोल को फोलो कर सकते हैं वह इस्तेमाल कर सकते हैं अपने अब्जект के ओपर और then उसकी मदद से फिर हम items को as a iterable की तरहे treat करा सकते हैं कैसे मैं बताता हूँ तो मेरा जो username का object है इसी के उपर मैं क्या करने वाला हूँ symbol और मैं इसको नीचे की तरफ ले रहता हूँ क्योंकि हम इसी पर काम करने वाले हैं तो यहां पर मैं कर रहा हूँ symbol.iterator symbol.iterator के हमारे पास एक मिली हुए है मैं ES6 की मेरे से जिसकी मेरे से आप iterable protocol को follow कर सकते हो मैं कह रहा हूँ कि एक function होगी अगर आपको iterable protocol अच्छे study करने तो आप ES6 के बारे में जाने वीडियो देखे मैं आप आपको बहुत abstractly बताने वाला हूँ चीज तो यह इस तरह से हुआ देन उसके बाद मैं क्या करने वाला हूँ जो मिरे पास keys हैं मेरे पास keys हैं मैं उनको अलग से रख लेता हूँ कि मेरे पास कौन-कौन सी keys है और यहां पर इसको ले लेता हूं और यहां पर सेल्फ की खुद का रेफरेंस क्योंकि क्या होगा अंदर जब पोल होगा तो बाइंडिंग के टाइम दिक्कत आएगी तो इसलिए मैं इसको यहां पर सेल्फ इसका रेफरेंस ले रहा हूं यह चीज अगर आप वो समझ नहीं बताना चाहता हूं कि जो इट्रेबल प्रोटोकोल है वह कैसे इंप्लिमेंट आप वैसे जावस्कृट में पता होता है बट यह सिर्फ दिखाने के लिए कि कैसे इस चीज़े इस्तमाल होती है देन यहां पर मैं करने वाला हूं कॉंस्ट वैल्यू और वैल्यू मुझे नि प्लस की हर बार बढ़ता रहे है फिर सेल्फ में से वह जो की हमने निकाली है उसकी वैल्यू और यहां पर नोई इंप्लिसित एनी का यह एर्र दे रहा है इसको हम लोग को पॉल्स कर देते हैं ताकि लिक्र ना दे और इसको लेना होगा हमें लेट ऐसे करके फिर हम कर सकते है कौंस्ठ डुन कि अगर मेरा जो काॉंटर है वो बड़ा हो जाता इसकी जो किस की की जो हमारे पास वैल्यू है कीज कि लेंद्थ जो है उसके तो यानि कि हमारा काम हो गया उसके में सिंपर डेटन क्या करना है एक ऑबजेक्ट जो जिसके अंदर value होगी और एक done नाम से हमारे पास इचीज होने वादी है अगर आप कोई नहीं समझा रहा है क्या हो रहा है बस इतना कहूंगा keys हमने extract कर ली then self reference store कर लिया इसके अंदर होना के चाहिए कि return करता है एक object को और उस object के अंदर हमारे पास next function होता है और वह next function यह मतलब इसे लिखना होता है इस तरीके से बाकि आप जैसा अंदर का काम करवाना चाहो वैसा उससे वह करवा सकते हैं तो मैं क्या करूंगा एक बार इसको check करने के लिए कैससे में हो रहा है तो इसको treat करने वाला हो spread operator के साथ क्यूकि अगर normal object होगा तो spread operator के साथीट नहीं होगा इसके समें error दे रहा है यह इसलिए दे रहा है क्यूंकि हमें यह यह 6 में करना पड़ेगा इसका feature क्योंकि यह 6 का feature है ना कि यह 5 का symbol.trator वाला तो ब्राउजर में तो यह काम करी जाता है तो ठीक है एक बारा में वो restart भी करना पड़ेगा वेबपेक्सर्वर को तो अगर यह हो जाएगा तो अगर हम इसको spread करके देखेंगे नॉर्मली तो आगे 12,88 और यानि कि इसका मतलब यह है कि इसको अब हम loop में भी use कर सकते हैं for off loop में अगर मैं यहाँ पर दिखाऊँ आपको आइटम और यहाँ पर यूजर जो हमारा है क्योंकि ट्रेवल प्रोटोकॉल इसने फॉलो कर लिए तो अब यह क्या है कि हमें रिटर्न कर सकता चीज़े जैसे नॉर्मल ओफ लोप में चल सकती है जो आइटम कर सकता है और मेकैनीजम क्या फेच करने का यह वाला मेकैनीजम है तो जब यह बोलेगा कि मुझे तो एक इटरेवल प्रोटोकॉल फोलो कर रहा है उसको कॉल करेगा अंदर वाले फंक्शन को और वो आईटम से जनेरेट कर करके इसको देता रहे तो प्रोटोकॉल हमने लगा है इटरेवल प्रोटोकोल simple object और उसने में 12 आशीश और ये quarter दे दिया even इसको और अच्छे से मैं कर सकता हूँ ऐसे पहले नंबर पर की होती है दूसरे नंबर पर value तो वही चीज कर सकता हूँ की और उसकी value गो return कर देता है id 12 name आशीश और ये pro quarter इस तरह से तो iterable protocol यहां पर इस तरह से मैंने इसमें लगा दिया तो iterable protocol array by default रखता है और map और set भी रखते हैं by default तो वह चल जाते नॉर्मल object नहीं रख पाते हां array like object जो होते हैं जैसे node list हो गया HTML collection हो गया जो मैंने आपको example दिखाए document.query से और साथ की साथ या फिर 012 ऐसे जो भी मतलब string होगा string के अंदर भी array like object होते हैं या नॉर्मल आप कर सकते हो जीरो वन जहां पर index हो और साथ में length हो वह array like object तो automatically हो जाता है बट जिसमें कुछ भी नहीं है उसके अंदर आपको iterable protocol यह लगानी पड़ेगी उसकी मज़ से सारा काम होगा मैं चाहूंगा एक बार आप इसको देखें दुबारे यह सारी चीज को क्या कर रहा है कुछ से copy pen पर थोड़ा करके देखें अगली चीज हम study करने वाले हैं generators जो होते हैं हमारे पास वह इटरेबल प्रोटोकोल को भी follow करते हैं और साथ की साथ इटरेटर भी वो से अकसी न्योंकिया से मुश्टा या नाम से और उसमें कुछ कि स्टार्ट और эп Keよろしく देने वालाओं की इतना स्टार्ट करना औरिटना ऐंड एसे कुछ इस तरहीं है अगर में कुछ आंदे करने हैं और क्योंकि generator functions में yield होता है तो मैं यहां पर इसको कर रहा हूं yield क्योंकि generator function बहुत iterable and iterator दोनों होते हैं तो अगर मैं यहां पर इसको console.log normal तरीके से करता हूं कि range function को call करो कहां से मैंने कहा एक से लेके 11 तक चलाओ मतलब उसके बीच में एक से लेके 10 तक वो चलने वाला दैन उसके बाद क्या होगा उसको spread out कर तो spread out मतलब सारी यह की बार कटी नहीं आए ओफ देता है वह तो भाई साब क्या करते है वह तो iterator निगलता है उसको देविते जब दसके मतलब कि const itr अगर आप इसको तोड़ के देखना चाहो कि इसको function को जब call करेंगे तो एक iterator मिलेगा हमें जिसके उपर iterator किया जा सकता है और अगर ऑफ होता तो वह तो ऑफ sequence generate करके नहीं देता वह simple आपको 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 खुद से करना होता है यहाँ पर लूप लगा के भी कर दिया तो फ्रॉम जो है वह बहुत पावर्फूल है आप देख पा रहें कि मतलब अब लास्ट हम देखने वाले कि आप इसको देते हो तो यह उब्जरेबल की भी आपको बना के दे देता है मैं एक आपको जैसे कि मैंने एक अब्जरेबल ली और उस मैं कहता हूं कि उसमें 12-34-56 हैसे दे दिया आप में हमें पता है अगर कोमा सेपरेटी दोगे तो वह उनको इंडिविजुल एंटिटी ट्रीट करेगा पहले 12 जनरेट करेगा तो नीचे वाला जो फ्रोम है वह सको सब्सक्राइब कर देगा उपर वाले को तो आपको प्लती रहे के अप सब्सक्राइब से खुक्त यश्म से फरेका प्सें कर सकते प्रॉमिस से लाइक अब्जेक्ट हो गयाएग और साथ-की साथ करते हैं आदिकर ईकरते हैंसे में बना सकते हैं नेक्स्ट वीडियो जो रहेगी इसी से आगे थोड़ा चलेंगे कि हम लोग इवेंट की मदद से कैसे हम अब्जरेबल्स को बना सकते हैं विछली वीडियो में ओप देखा फ्रॉम देखा फ्रॉम का सेकंड पार्ट यह था आपको अच्छी सीजर लग रही हो आपके लिए तो जुरूर मैं लेके आओंगा बस कमेंट में अपना विचार बताएं मुझे किस तरह कंसेट्स और क्या के आप चाहते हैं उसके इंदर वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धने वाले हुआ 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 है